नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं ज्योतिषाचार्य Rakesh Pathak आपका SHIVANI ASTRO channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि मैं आप लोगों को लास्ट वीडियो से बता रहा हूं, तीन ग्रहों के फल कैसे मिलते हैं अगर कुंडली में किसी के तीन ग्रह बैठे हों। तो आज हम बात करेंगे अगर सूर्य, शुक्र और शनि एक साथ किसी कुंडली में बैठे हैं तो कैसा फल मिलता है। अगर सूर्य, शुक्र और शनि, इसके बारे में कहा गया है, शत्रु भयात सोद्वेगो मान कला काव्य वर्जितो मनुज है, कुत्सित चरित्र कुष्टि सितार किर व संयुत रभवती। इसमें क्या बोलते हैं? इसमें बोलते हैं कि सूर्य, शुक्र और शनि तीनों एक साथ अगर किसी कुंडली में बैठे हैं तो ऐसा मनुष्य शत्रुओं से डरता है, डरपोक किस्म का होता है, उसमें आत्मविश्वास की कमी होती है, हमेशा हमेशा उद्विग्न रहने वाला होता है, हमेशा उसे एक भय सा बना रहता है। काव्य भावना उसके अंदर नहीं होती, चरित्र भी उसका अच्छा नहीं होता और त्वचा विकार उसको रहने की संभावना रहती है। तो सूर्य, शुक्र, शनि का योग किसी भी कुंडली के अंदर अच्छा नहीं माना जाता। ऐसा मनुष्य जो है वो उद्विग्न रहेगा, परेशान रहेगा, डरपोक बना रहेगा, उसके अंदर आत्मविश्वास की कमी होगी और उसको स्किन डिसीज की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर कुंडली में चंद्र मंगल के साथ तीन ग्रहों का योग बन रहा हो तो कैसा होता है? अगर हम देखें कि चंद्रमा, मंगल और बुध ये साथ साथ बैठे हों कुंडली के अंदर, किसी कुंडली में तीन ग्रह में चंद्रमा, मंगल, बुध हो सकते हैं। तो चंद्रमा, मंगल और बुध अगर तीन ग्रह एक साथ कुंडली में बैठे हों तो उसके बारे में शास्त्रों में कहा है, पाप करा जायन्ते नीचाचारा सुस्वस्थ जन जनहीना आजीवन पुरुषा शशांक बंधु भूमि जय सहिते। ये बोलते हैं कि चंद्रमा, मंगल, बुध साथ साथ हो तो ऐसा इंसान पाप करने वाला, नीच आचरण वाला, मित्रों व स्वजनों से रहित होता है, क्योंकि अच्छे आचरण वाला नहीं होता तो उसको उसके स्वजन जो हैं, उसके जानने वाले जो हैं, वो उससे प्रेम नहीं रखते। यह कुप्रभाव उसका आजीवन रहता है। तो चंद्रमा, मंगल, बुध जो है ये थोड़ा सा अच्छा कॉम्बिनेशन या अच्छी युति नहीं है कुंडली के लिए। ऐसा मनुष्य के ऊपर प्रभाव जो है वो आजीवन रहता है और वो अपने मित्रों और स्वजनों से रहित होता है, मतलब मित्र और स्वजन उसको पसंद नहीं करते। चंद्रमंगल गुरु साथ साथ हो, चंद्रमंगल और गुरु, तो भिन्नतांग स्त्री लोलश्चोर कांतस्य सम्मत स्त्री नाम, ये कहते हैं कि चंद्र मंगल और गुरु साथ साथ हो तो थोड़े झुके शरीर वाला, जैसे कई लोग होते हैं ना थोड़ा झुक के चलते हैं, इस तरीके से झुके शरीर वाला, स्त्रियों के प्रति चंचल, चोर प्रवृत्ति, सुंदर स्त्रियों में लोकप्रिय और अधिक क्रोधी होता है।
तो ऐसा व्यक्ति जो होता है, चंद्र मंगल शुक्र का योग अच्छा है, ऐसा नहीं है, चंद्र मंगल शुक्र गुरु का योग अच्छा है, थोड़ा स्त्रियों के प्रति चंचल होता है, सुंदर स्त्रियों में लोकप्रिय रहता है, सुंदर रहता है बहुत ज्यादा, बट क्रोधी भी होता है। चंद्र मंगल और शुक्र अगर एक साथ हों कुंडली के अंदर, तब क्या बोलते हैं? चंद्र मंगल और शुक्र के बारे में बताया गया है कि दुशीलाया पुत्र पतिश्चय तस्या सदैव निर्दिष्ट। ये कहते हैं कुछ भृगु शशि भी सहितेर भ्रमण रुचि शीत भीतश्च। ये बोलते हैं कि चंद्र मंगल और शुक्र कुंडली में साथ साथ हो तो ऐसे में उस मनुष्य की पत्नी अच्छे आचरण वाली नहीं होती, उसके पिता उसके पुत्र से उसके आचरण अच्छा नहीं मिल पाता, यानी पुत्री पुत्र से और पत्नी से उसकी बनती नहीं है आपस में। ऐसा व्यक्ति घूमने में बहुत मन लगाता है और सर्दी से बहुत डरने वाला होता है। तो शास्त्रों में तो स्पष्ट रूप से लैंग्वेज लिखी जाती है, तो उन्होंने यही कहा कि ऐसे व्यक्ति जिनकी कुंडली में चंद्र मंगल और शुक्र एक साथ बैठे हों, उनकी पत, पत्नी से और अपने पुत्र से, संतान से मतलब नहीं बनती, उसके हिसाब से वो लोग अच्छा आचरण नहीं करते जो करना चाहिए। तो ऐसा व्यक्ति घूमने में ही अपना मन लगाता है, लेकिन सर्दियों से बहुत डरने वाला होता है। चंद्र मंगल और शनि कुंडली में साथ साथ हो तो क्या होगा? बाल्ये मृत जननी के क्षुद्रो विषमश्च लोक विदिष्ट जायते नरो योगे। ये बोलते हैं कि चंद्र मंगल शनि साथ हो तो बचपन में ही बाल्ये मृत जननी के, माता का वियोग रहने वाला, माता का वियोग सहने वाला बचपन से ही। अगर माता या तो उसकी माता नहीं होती है, और अगर होती है तो माता के साथ वो नहीं रह पाता है, हॉस्टल में रहता है या कहीं बाहर रहता है। तो चंद्र मंगल शनि अगर साथ साथ है तो बचपन से ही माता का वियोग सहने वाला वो ज्यादा होता है, तुच्छ जीवन वाला होता है, देर से समझने वाला होता है और सबका शत्रु होता है। तो अच्छा योग नहीं है चंद्र मंगल शनि का भी, कुंडली में चेक कीजिए तो बचपन से ही माता का वियोग सहना पड़ता है। ऐसे में जीवन भी इतना अच्छा नहीं रहता, हटी होता है, स्टबॉर्न हो जाता है, थोड़ा देर से समझने वाला होता है। चंद्र बुध से त्रिग्रह योग, अगर चंद्र और बुध से त्रिग्रह योग बनता है तब क्या होता है? वो कहते हैं कि चंद्र बुध और गुरु अगर साथ साथ हों कुंडली में आपके, तब क्या होगा? तो कहते हैं धनवान काल्यो वाग्मी तेजस्वी ख्यातिमान विपुल कीर्ति बहुपुत्र भ्रात युतो बुधेन्दु सुर पूजिति युक्ते। ये बोलते हैं कि चंद्र बुध गुरु साथ साथ हो तो ऐसा व्यक्ति धनवान काल्यो, धनी होता है, स्वस्थ होता है, तेजस्वी होता है, ख्यातिमान यानी प्रसिद्ध होता है, विपुल कीर्ति वाला होता है।
कई भाई व पुत्रों वाला होता है, बहुपुत्र भ्रात युतो, मतलब उसके कई भाई होते हैं, कई संतान होती है उसकी, ऐसे व्यक्ति की। तो ये व्यक्ति, ये योग जो है चंद्र बुध और गुरु का काफी अच्छा योग है कुंडली में, अगर ये मिलता है तो आप भी चेक करके देख सकते हैं। चंद्र बुध और शुक्र अगर साथ साथ हो, कुंडली में ऐसा भी हो सकता है कि चंद्र बुध और शुक्र साथ साथ हो तो कैसा मनुष्य होता है? तो ऐसा मनुष्य विद्या संस्कृत मतिरपि नीचाचार्य पुमान भवेत जात सौ धन प्रलुब्धो बुध भार्गव चंद्र संयोगे। तो मनुष्य विद्या के कारण संस्कारों से युक्त विचारों वाला होता है, लेकिन फिर भी विद्याहीन विद्यावान तो होता है मनुष्य बहुत, लेकिन फिर भी वो आचरण अपनी विद्या के अनुसार नहीं करता और धन का लोभी रहता है। चंद्र बुध शुक्र का योग जो है, ऐसा व्यक्ति सुसंस्कृत होगा, विद्यावान होगा, लेकिन फिर भी अपनी विद्या के अनुरूप, अपने संस्कृति के अनुरूप आचरण नहीं कर पाता और ईर्ष्यालु स्वभाव वाला और धन का लोभी होता है। चंद्र बुध और शनि कुंडली में साथ साथ अगर हो तब क्या होगा? ए स्वातंत्र्यो विकल प्राज्ञो वाग्मी सुपूजित शक्ति पे भवती नर संयोगे सौरेन दुष्रांक पुत्राणाम। ये कहते हैं कि चंद्र बुध और शनि अगर कुंडली में आपकी साथ साथ हैं तो ऐसा व्यक्ति सदा परिधीन से रहने वाला, पराधीन सा रहने वाला, मतलब अपने आप को स्वतंत्र महसूस नहीं करता, हमेशा अपने आप को जकड़ा हुआ महसूस करता है, बेहाल रहता है। विद्वान तो होता है, बोलने में कुशल भी होता है और राजा भी उसको सम्मानित करता है। राजा मीन्स गवर्नमेंट से सम्मानित मिलता है, उसको किसी कंपनी में काम करता है तो उसके सीईओ से उसे सम्मान मिलता है, अपने बॉस से उसे सम्मान मिलता है, सब कुछ ठीक है, विद्वान भी होगा, लेकिन एक अजीब सी उसे शांति नहीं मिलेगी और अजीब सी अशांति उसको घेर रहेगी, बेहाल सा रहेगा, ये इसके अंदर आ जाता है। चंद्र गुरु से त्रिग्रह योग, अगर चंद्र गुरु के साथ त्रिग्रह योग बनता है तब कैसा होता है? चंद्रमा गुरु व शुक्र साथ साथ हो तो ऐसा व्यक्ति क्या होता है? साध्वी तन्य प्राज्ञ कला स्विज्ञो बहुश्रुत साधु भार्गव गुरु शशि योगे जाते सुभगो भवेत पुरुष। यानी चंद्रमा गुरु व शुक्र अगर साथ साथ हों कुंडली में तो श्रेष्ठ सती माता का पुत्र होता है। ऐसा व्यक्ति माता का बहुत प्रिय होता है, विद्वान होता है, कलाओं का जानकार होता है, बहुत विषयों की जानकारी रखने वाला होता है, सज्जन होता है, लोकप्रिय होता है। बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है अगर किसी कुंडली में चंद्रमा गुरु व शुक्र साथ साथ हो जाए। किसी कुंडली में चंद्रमा गुरु व शनि अगर साथ साथ हो तब क्या होगा? शास्त्रार्थ तत्व बुद्धिर, ये कहते हैं कि चंद्रमा गुरु शनि साथ साथ हो तो शास्त्रों के तत्वार्थ को जानने वाला, यानी शास्त्रों को जानने वाला, शास्त्रों में भाग लेने वाला, उम्र से बड़ी स्त्री में रत, व्रत स्त्री संगतो विगत रोष है, यानी अपने से बड़ी स्त्री से प्रेम करने वाला होता है, क्रोधहीन होता है, गांवों का मुखिया होता है। चंद्रमा गुरु शनि का योग अगर साथ हो तो ऐसा व्यक्ति शास्त्रों का जानकार होता है, उनका तत्व समझता है, उम्र से बड़ी स्त्री को पसंद करता है, उससे प्रेम करता है, क्रोध नहीं करता और गांवों का मुखिया होता है। तो ये थे चंद्र के साथ योग। आने वाली वीडियो में हम पढ़ेंगे चंद्र शुक्र शनि योग। आशा करता हूं आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए हैं तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई चीज़ नहीं आपको समझ आई है तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा हम लोग एडवांस astrology का कोर्स, रेमेडीज का कोर्स, अष्टक वर्ग का कोर्स, ये सब प्रोफेशन का कोर्स, ये सब स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो जो लोग सीखने के इच्छुक हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।